अगर हम आपको बताएं कि फर्राटे भरती हुई ये बाइक हवा से चलती है तो शायद आप यकीन ना कर पाएं लेकिन ये सच है उतर प्रदेश के लखनों में हवा से चलने वाली ये बाइक बनाई गई है जिसका हाल ही में पेटेंट भी करवाया जा चुका है स्कूल ओफ मैनेजमेंट साइंसेज लखनों के महा निदेशक प्रोफेसर भरतराज सिंग ने बताया कि ये बाइक हवा के दबाव से चलती है नॉर्मल हवा इसके सिलेंडर में भरी जाती है एक बार हवा भरवाने का खर्चा पांच रुपे आता है इतने में बाइक 45 किलोमीटर चल जाती है और इसके स्पीड 70 से 80 किलोमीटर है आज के समय में जब पेट्रोल और डीजल की कीमतों से आम आदमी तरस्त रहता है आए दिन इनकी कीमतें बरती रहती हैं ऐसे में हवा से चलने वाली बाइक आम आदमी के लिए एक वरदान साबित हो सकती है कमाल की बात ये है कि 45 किलोमीटर तक का सफर तै करने के लिए इस बाइक में सिर्फ 5 रुपे की हवा काफी होती है इस बाइक की एक और खासियत इसके स्पीड है खबरों के मताबिक इस बाइक की टॉप स्पीड 80 किलोमीटर प्रती घंटे तक जा सकती है हाल ही में इस बाइक के लिए भारत सरकार ने पेटेंट भी जारी कर दिया है हवा से चलिवाली इस कमाल की बाइक के बाइक के बारे में लखनों के स्कूल अफ मैनेजमेंट साइंसेस के महानिदेशक प्रोफेसर भरतराज सिंग ने कहा कि ये बाइक हवा की दबाव से चलती है नॉर्मल हवा इसके सिलिंडर में भरी जाती है एक बार हवा भरवाने का खर्चा पांच रुपय आता है इतने में बाइक 45 किलोमीटर चल जाती है इसकी स्पीड 70-80 किलोमीटर है बताया जाता है कि भरतराज सिंग इसके पेटेंट के लिए पिछले 10 सालों से कोशिश कर रहे थे लेकिन हाल ही में उनको सफलता मिली है जब भारत सरकार ने उन्हें पेटेंट दे दिया है हवा से चलने वाली इस बाइक को अगर अजूबा कहा जाए तो कुछ गलत नहीं होगा सिर्फ 5 रुपे की खर्च में 45 किलोमीटर के दूरी तै करने का मतलब है कि इस से पेट्रोल के मुकाबले काफी कम लागत में अपनी मंजिल तक पहुँचा जा सकता है अभी इस मोटो साइकल के मास प्रोडक्शन के बारे में जानकारी सामने नहीं आ पाई है लेकिन यदि ये तमाम सुरक्षा मानों को पर खरी उतरती है तो प्रोफेसर भरत राज सिंग के साथ साथ पूरे देश के लिए एक बड़ी उपलब्धी होगी लेटिस्ट न्यूज अपडेट्स देखने के लिए आम आदमी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन दबाना ना भूलें